हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार दोस्तों, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Manish Shrivastava. आज मैं जिस विषय पर चर्चा करूंगा उसको लेकर आप कभी ना कभी अपनी लाइफ में कंफ्यूज ज़रूर हुए होंगे, या फिर अभी आप उसी परिस्थिति में होंगे कि आप संशय की स्थिति में हैं, उलझन की स्थिति में हैं कि हमारे लिए कैरियर में क्या-क्या ऑप्शंस होते हैं। तो आज का जो वीडियो है उसका उद्देश्य आप सारे लोगों तक उन सारे सेक्शंस को पहुंचाना कि आप पढ़ते समय किन-किन फील्ड में जा सकते हैं। ये हालांकि ये जो चैनल है जिस पर आप हमारे वीडियोस देखते हैं ये UPSC को लेकर टारगेटेड रहते हैं। हम UPSC के लिए आपकी जर्नी को आसान करते हैं, लेकिन इस वीडियो का जो उद्देश्य है वो शुरुआती दौर पर मैं उन सारे कैरियर ऑप्शंस को आपको बताना चाहूँगा कि जो एक स्टूडेंट ट्वेल्थ जब पास आउट होता है या ग्रेजुएशन के बाद उसके पास क्या अवसर होते हैं। हम उन एंगल्स को भी देखेंगे कि अगर कोई आगे चलकर एंटरप्रेनर बनना चाहता है, उद्यमी बनना चाहता है, अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहता है, उनके पास क्या ऑप्शन है, किस तरीके से वो आगे ऑप्ट कर सकते हैं, उसके क्या रास्ते हैं, और जिसको जो सूट करता है वो उसको चूज करता है। लेकिन इस जर्नी के दौरान हमें कई बार क्लैरिटी नहीं होती है कि भाई क्या इसके अंदर क्या-क्या कैरियर ऑप्शंस हैं। और जब आप छोटी उम्र में होते हैं, कच्ची उम्र में होते हैं, जब स्कूल्स में होते हैं, तो उस समय आपको जो लोग जिस तरह के सजेशंस दे देते हैं वही आगे तक आपके लिए डिसाइड होता है। जैसे UPSC एग्जाम को लेकर भी मैं कुछ मिथ्स हैं, क्योंकि UPSC एग्जाम एक बहुत ही एक लॉन्ग प्रोसेस का एग्जाम है जिसमें बहुत सारी चीज़ें आपको पहले नहीं बताई जाती हैं। आप जब उस एग्जाम को प्रिपेयर करना शुरू कर देते हैं तब कई चीज़ों से आप रूबरू होते हैं। तो इन सारे विषयों पर हम बहुत अच्छे से गहनतापूर्ण बात करेंगे, तो ध्यान तक आप ध्यान से आप आखिरी तक सेशन ज़रूर देखेंगे, जिससे आपको ये सारी चीज़ों की क्लैरिटी हो सके। आप एक अच्छे से निर्णय, किसी भी परिस्थिति में हो, किसी भी उलझन में हो, तो आप एक बेहतर निर्णय ले पाएँ। इन सारी चीज़ों का आकलन करने के अनुसार उस पर हम चर्चा करेंगे। तो जैसा आज का आपको थंबनेल नज़र आ रहा है, हम किस विषय पर बात करने वाले हैं, तो भाई कैरियर ऑप्शंस के बारे में हम बात करेंगे कि भाई क्या बेहतर कैरियर ऑप्शंस एक व्यक्ति के लिए हो सकते हैं जब वो कब किस परिस्थिति में हो, जब उसने हाल ही में अभी ट्वेल्थ पास आउट किया हो। तो अगर आप ट्वेल्थ पास आउट कर रहे हैं तो इंडिया में मोस्टली तीन स्ट्रीम्स को लोग ज़्यादा चुनते हैं। या तो वो साइंस बैकग्राउंड से होते हैं, या तो वो कॉमर्स लेते हैं, या फिर वो आर्ट्स बैकग्राउंड से होते हैं। और उसके बाद उनके पास क्या-क्या कैरियर ऑप्शंस हो सकते हैं, वो आगे कैरियर में और बेहतर करना चाहते हैं, कोई बिजनेस करना चाहते हैं, तो उनके पास क्या अपॉर्चुनिटी है, किस तरह का वो लाइफस्टाइल चाहते हैं, वो कितनी सैलरी चाहते हैं, वो अपना जीवन आगामी दस सालों में क्या कैसा देखना चाहते हैं, उस पर थोड़ी सी चर्चा करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले कोई भी स्टूडेंट होगा, अगर उसने ट्वेल्थ पास आउट करी है तो मैं आपको यहाँ पर एक एक सेक्शन से बताता चलता हूँ। अगर कोई स्टूडेंट साइंस बैकग्राउंड से, उसने मैथ साइंस लिया हुआ है इलेवन ट्वेल्थ में, और उसके बाद क्या ऑप्शंस खुलते हैं, तो वो इंजीनियरिंग कर सकता है, अभियांत्रिकी की पढ़ाई कर सकता है। हालांकि इंजीनियरिंग की पढ़ाई में अगर हम बात करें, भारत में बहुत बड़ा स्तर है इंजीनियर्स का निकलने का, तो साइंस बैकग्राउंड से मोस्टली लोग इंजीनियरिंग कर रहे हैं। लेकिन इसी साइंस बैकग्राउंड में अगर आपका बायोलॉजी है तो आप मेडिकल की पढ़ाई कर सकते हैं और मेडिकल की पढ़ाई के जरिए आप डॉक्टर्स बन सकते हैं, जो इंडिया में बहुत कम है। जितने हमें ज़रूरत है डॉक्टर्स, उसमें स्तर कम देखने मिलता है। आप साइंस बैकग्राउंड से हैं, बायोलॉजी पढ़ा है, आप फार्मेसी भी करते हैं सकते हैं। इसके अलावा आप बीएससी बैचलर ऑफ साइंस में फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, मैथ्स में, बायोलॉजी में, इन सारों में बीएससी कर सकते हैं। बायोटेक्नोलॉजी एक नई फील्ड आई है, ये भी आप कर सकते हैं, इसमें बीएससी भी कर सकते हैं, इसमें आप बीटेक भी कर सकते हैं अगर आप साइंस से हैं। आप नर्सिंग में, में कोर्स कर सकते हैं, हॉस्पिटल्स में नर्सिंग स्टाफ की बड़ी ज़रूरत होती है। आप एग्रीकल्चर से बीएससी वगैरह कर सकते हैं, बी आर्क आर्किटेक्चर आप बन सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन खुले होते हैं किसके लिए, जो विज्ञान का जिनका सब्जेक्ट रहा है, फिजिक्स, केमिस्ट्री या बायोलॉजी जिन्होंने इलेवन ट्वेल्थ में ऑप्ट किया है और बारहवीं कक्षा के बाद वो इस बैकग्राउंड से आते हैं विशेष तौर पर, तो उनके पास ये सारे कैरियर ऑप्शन होते हैं। क्या इनको सीधे तौर पर इन सारे कोर्सेज को करने के बाद आपकी नौकरी सुनिश्चित हो जाती है, इसको भी हम चर्चा करेंगे। फिर कॉमर्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स के पास क्या ऑप्शंस होते हैं, तो कॉमर्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स मैनेजमेंट की पढ़ाई कर सकते हैं, बीबीए कर सकते हैं, बीबीएम कर सकते हैं, बीएमएस कर सकते हैं। वो आगे सीए के लिए प्रिपेयर हो सकते हैं, चार्टेड अकाउंटेंट बन सकते हैं, सीएस कंपनी के सेक्रेटरी बन सकते हैं, सीएमए यानी कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंसी जिसको कहा जाता है वो कर सकते हैं। बैंकिंग और फाइनेंस सेक्टर में वो अलग से पढ़ाई कर सकते हैं और उन क्षेत्रों में अपना योगदान दे सकते हैं। इकोनॉमिक्स अर्थशास्त्री भी बन सकते हैं। अगर कोई आर्ट्स बैकग्राउंड से है तो आर्ट्स बैकग्राउंड से जाने के बाद वो लॉ कर सकते हैं, बीए एलएलबी, जर्नलिज्म, पत्रकारिता, मास कम्युनिकेशन, इसकी पढ़ाई कर सकते हैं। साइकोलॉजी में बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं, डिजाइनिंग की फील्ड चुन सकते हैं, होटल मैनेजमेंट चुन सकते हैं, सोशल वर्क, सामाजिक वर्क, फाइन आर्ट में वो अपना कैरियर बना सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शंस होते हैं कि जिनमें आप शुरुआती दौर पर ट्वेल्थ पास आउट करने के बाद इन सारे विषयों में पढ़ सकते हैं। अब पढ़ने के बाद हमें जैसा लाइफस्टाइल चाहिए, जैसे आज इंडिया के अंदर किसी भी अगर युवा से पूछा जाए कि आप कैसा जीवन यापन करना चाहते हैं पढ़ाई करने के बाद, तो सभी लोग चाहते हैं कि भाई एक बेहतर जीवन रहे हमारे पास, एक सही हैंडसम सैलरी हमारे अकाउंट में आए, हमारे पास जो बेसिक फैसिलिटी है कि एक गाड़ी हो जाए, एक घर हो जाए हमारा, हम हमारे परिवार को पूरी तरह से एक सिक्योर्ड रख पाएँ। अगर कभी कोई बीमार पड़े तो हम उसके लिए हेल्थ फैसिलिटीज़ सही तौर पर प्रोवाइड कर पाएँ। यही सारी चीज़ें तो होती हैं। जब आप सारे परिवारों में रहते होंगे तो ये सारी उलझनें तो आती होंगी ना। कभी कोई बीमार पड़ रहा है या घर में कई तरह की समस्याएं हैं, उनको ठीक कराना है, या आपका एक बेहतर घर हो जाए, एक गाड़ी हो जाए, एक सही तौर पर आपके पास एक वेतन आता रहे, आगे की सोशल सिक्योरिटी हो, आगे रिटायरमेंट के बाद भी आपका जीवन बेहतर रहे। तो ये सारी चीज़ें हम अपेक्षा करते हैं अलग अलग फील्ड में, और इन अलग अलग फील्ड में सब जगह पर आपको ऐसा कोई भी फील्ड नहीं है जो छोटी है या ऐसी कोई भी फील्ड नहीं है जिसमें नहीं प्रवेश करना चाहिए। लेकिन आज मैं जो विषय बताना जा रहा हूं आपको वो ये है कि इन फील्ड में आपको समय तो देना ही होगा। जैसे मान लिया जाए आप इंजीनियरिंग करते हैं, तो इंजीनियरिंग करने के बाद आपके पास क्या ऑप्शन है? इंजीनियरिंग करने के बाद आपके पास ऑप्शन है कि आप जो है कई फैक्ट्रीज में काम कर सकते हैं, बहुत सारे उद्योग हैं वहाँ पर आप जा सकते हैं, आईटी कंपनीज में आप अप्लाई कर सकते हैं। आईटी कंपनीज इंडिया में बहुत सारी हैं, तो आजकल उनका इंजीनियरिंग सेक्टर में बोलबाला है, तो उसके लिए आपको लैंग्वेजेस सीखनी होती है। जैसे एक मैं छोटे छोटे केसेस आपको सभी फील्ड के थोड़े थोड़े बता दूंगा। तो इंजीनियरिंग फील्ड में आप आपने बीटेक किया या बीई करा, उसके बाद आपने कोई लैंग्वेज सीखी, आप कैंपस सिलेक्शन में बैठे, तो हो सकता है किसी आईटी कंपनी में आपका सिलेक्शन हो गया हो, तीन लाख का पैकेज उसमें शुरुआती तौर पर कई कंपनीज दे देती हैं। ये भी हाल है, इतना ज़्यादा बेरोजगारी है कि दस दस हज़ार से नौकरियां शुरू हैं। आप उसमें कोई लैंग्वेज सीखते हैं, किसी सॉफ्टवेयर पे काम करना चालू करते हैं और लगभग एक डेढ़ साल में थोड़ा सा आप जो है बेहतर स्थिति में आ जाते हैं, फिर कंपनीज वगैरह स्विच कर सकते हैं आप। तो हालांकि ये सारी चीज़ें जो आपके पास एक सही तौर पर वेतन आ जाए, सही तौर पर आपके पास एक गाड़ी खरीद लें, आप एक घर खरीद लें, इसको करने में समय लगता है। एकदम से पहले दिन से ये सारी चीज़ें नहीं होंगी। अगर आप इसमें बहुत अच्छे से बहुत अच्छे कॉलेज में हैं, कोई आईआईटी में ही है, एनआईटी में है, उनमें भी ये कंपटीशन ज़्यादा है। दूसरा, मेडिकल की पढ़ाई। मेडिकल की पढ़ाई के साथ ये है कि मेडिकल्स में डॉक्टर्स कम हैं तो आसानी से रोज़गार मिलता है। कितने साल बाद? पाँच साल की पढ़ाई के बाद आपको किसी ना किसी ग्रामीण क्षेत्र में सरकार भेजने के लिए तैयार हो जाती है, आप डॉक्टर बनकर चले जाइए। लेकिन मेडिकल की पढ़ाई में आपको पहले दिन से वेतन मिल सकता है, सत्तर अस्सी हज़ार रुपये ग्रामीण क्षेत्रों में सरकार दे रही है, ट्राइबल एरियाज में अस्सी नब्बे हज़ार भी दे रही है। सिर्फ मेडिकल का आपका एग्जाम मतलब एमबीबीएस आपका पूरा होना चाहिए। उसके बाद आपको कोई स्पेशलाइज फील्ड में जाना है। लेकिन मैं मेडिकल की पढ़ाई अगर हम बात करें तो मेडिकल की पढ़ाई बहुत महंगी है। इंडिया में आप नॉर्मल किसी प्राइवेट कॉलेज से मेडिकल की पढ़ाई एमबीबीएस कर रहे हैं तो आपको अमूमन पंद्रह लाख प्रति वर्ष की बात हो रही है और पाँच साल की पढ़ाई है तो आप मानकर चलिए पचहत्तर लाख कहीं नहीं गए, सत्तर पचहत्तर लाख में आपकी मेडिकल की पढ़ाई हो रही है। आप गवर्नमेंट कॉलेजेस की बात कर दो, आप इसका आधा कर दो, लेकिन वहाँ कहानी नहीं रुकती है। एमबीबीएस के बाद अगर आपको डॉक्टर्स में और बेहतर करना है तो आपको मास्टर्स करना होता है, आपको एमएस या एमडी की पढ़ाई करनी होगी, वो तीन साल का कोर्स होगा, फिर डीएम करना होगा। तो ऐसे आपके पास लगभग नौ साल से दस साल लगते हैं मेडिकल फील्ड को ऑप्ट करने पर, और वहाँ एक बेहतर जीवन यापन करने के लिए आप ये सारी चीज़ों के लिए पहले निवेश भी करना होगा। मेडिकल की जब आप एम डी एम एस की पढ़ाई करोगे तो उनकी फीस बीस बीस लाख रुपए है प्रति साल। भारत के अच्छे अच्छे कॉलेजेस के अंतर्गत बात करें, बहुत ही लिमिटेड सीट्स होती हैं। इमरजेंसी मेडिसिन ले लीजिए या किसी भी अगर हम एनेस्थीसिया की बात करें, कैंसर में पैथोलॉजी की बात करें, ऐसे कई अलग अलग फील्ड्स हैं जिनमें जाने पर आपको मिल तो जाएंगे, लेकिन उसमें निवेश है। लेकिन मान लिया जाए कि आप एक अच्छे डॉक्टर हैं जिसकी सैलरी एक समय के बाद तीन से चार लाख रुपए हो रही है, लेकिन उसके लिए आपको निवेश लगभग एक से दो करोड़ रुपए का करना पड़ेगा प्राइवेट कॉलेजेस में। जो अच्छा कर रहे हैं, एम्स वगैरह जिनको मिल जा रहा है वो उनके लिए तो सरकार बहुत सारी अच्छी सुविधाएं दे देती है, लेकिन वहाँ तक पहुँचने के लिए आपको पढ़ना काफ़ी अच्छे से पड़ता है, तो वो फील्ड भी आपको दे देती है। फार्मेसी का सेक्टर है, फार्मा बी फार्मा से आप आसानी से मेडिकल की पढ़ाई करते हैं, दवाइयों का अध्ययन करते हैं, इसमें आप केमिस्ट वगैरह जो होते हैं या आप कई तरह की इसके पास आपके पास ड्रग लाइसेंस आता है तो आप उस तरीके से मैनेज कर सकते हैं। लेकिन इसके अंदर भी वही सारी चीज़ें हैं कि शुरुआती दौर पर आप पहले दिन से एकदम जैसा सोच रहे हैं कि आपको जिस तरह का वेतन मिलने लगेगा, आप जैसी लाइफस्टाइल जीना चाहते हैं, सारी सुविधाएं आपको मिलेगी, तो थोड़ा समय लगेगा, आपको लगभग पाँच से छः साल देने होंगे। सेम फील्ड जैसे बीएससी करते हैं तो बीएससी करने के बाद आप किसी कॉलेजेस में और मास्टर्स कर सकते हैं, हालांकि इसमें थोड़ा सा समय ज़्यादा लगेगा। बायोटेक्नोलॉजी एक नई फील्ड है, इसमें भी आप शुरुआती दौर पर इंटर्न के तौर पे काम करेंगे, कुछ नई चीज़ें सीखेंगे, जहाँ जहाँ सेक्टर्स में ज़रूरत है उसके अनुसार। अमूमन इन सारी फील्ड के अंतर्गत बात करें, बी आर्क की बात करें तो इसमें भी ये होता है कि जो आर्किटेक्चर जो होता है वो किसी के अंडर काम करते हैं, फिर अपना खुद का स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन उसमें भी एक सही परिस्थिति में पहुंचने में लगभग सात से आठ साल का समय लगता है। अगर हम कॉमर्स फील्ड की बात करें, जैसे सीए एग्जाम है, सीए बहुत अच्छी एक पद है, या आप कंपनी सेक्रेटरी की बात करें या सीएमए की बात करें, ये तीनों ही फील्ड बहुत सुनहरी फील्ड है, लेकिन इन फील्ड में आपको बहुत कैसा होना पड़ेगा, एकदम प्रोफिशिएंट होना पड़ेगा, आपको एकदम मास्टर होना पड़ेगा और समय लगता है। कई बार आपने सुना होगा कि सीए के बहुत सारे अटेम्प्ट्स देने के बाद लोग वहाँ तक क्लियर कर पाते हैं। सेम चीज़ मैनेजमेंट की बात करें, बीबीए, बीए में, फिर आप एमबीए लोग आगे करते हैं, कंपनी के मैनेजमेंट्स में जाते हैं, फिर धीरे धीरे कई साल लगते हैं उनको, तो इसमें भी हम लगभग चार से पाँच साल समय लेकर चल सकते हैं। बैंकिंग एंड फाइनेंस में भी ऐसा है, कॉमर्स में भी ऐसा है। लॉ की फील्ड में जैसे बीए एलएलबी जो लोग कर लेते हैं, कानून की पढ़ाई करते हैं, उनको भी प्रैक्टिस करनी पड़ती है और कई तरह के एडवांस लेवल के कोर्सेज भी करने होते हैं, तब जाकर वो आगे जा पाते हैं। जर्नलिज्म एक बहुत अच्छा सेक्टर है, लेकिन जर्नलिज्म पत्रकारिता में कंपटीशन भी है और साथ-साथ इसमें समय देना पड़ेगा, आपको बहुत ज़मीनी काम करना पड़ेगा, आपको कई मुद्दों को समझना पड़ेगा, आपकी स्पीकिंग स्किल्स को बेहतर करना पड़ेगा। साइकोलॉजी में आपको कई तरह से इसमें ट्रेनिंग, इसमें भी देखिए हर पढ़ाई में एक समय तो लगता ही लगता है और उसके बाद फिर उस फील्ड में एंटर करने पर आपको स्किल्स आनी चाहिए। मतलब सारी जगहों पर आपको एक ज़रूरत है, वो है कौशल की, और ये नौकरियों से आपको कौशल तो मिल जाता है, लेकिन ये नौकरियां शुरुआती दो साल में आपको कौशल सिखाती हैं, उस समय पैसा नहीं देती। फिर आपको धीरे-धीरे आगे अच्छा एक सैलरी ब्रैकेट मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। और जो आपकी दूसरी फैसिलिटीज़ हैं कि आपके पास एक सर्वेंट भी हो जाए, आपके पास खाना बनाने के लिए कुक भी हो जाए, आपके पास हेल्थ फैसिलिटीज़ भी हो जाए, तो उसमें तो आपको लगभग दस से बारह समय, बारह साल के बाद भी हो सकता है कि आप उस परिस्थिति पे ना पहुँचें। तो फिर लोग दूसरा ऑप्शन लेकर आते हैं कि क्यों ना हम पढ़ाई के बाद बिजनेस स्टार्ट कर लेते हैं।
तो आजकल इंडिया में एक कल्चर है जिसको आप कहते हैं स्टार्टअप कल्चर, और कई इंडिया में ऐसे स्टार्टअप्स रहे जो कमाल कर दिया स्टार्टअप्स ने। जैसे आपने एक स्टार्टअप का नाम सुना होगा, जोमैटो नाम का स्टार्टअप है, ज़ेरोधा नाम का एक स्टार्टअप है, बड़ा अच्छा प्रदर्शन किया है। अगर हम क्लोथिंग सेक्टर में जाएं तो स्निच नाम का एक स्टार्टअप है, इसने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया हुआ है। फूड इंडस्ट्री में आपने जोमैटो का नाम सुना ही हुआ होगा, ये शेयर मार्केट में इनका बड़ा बोलबाला है। ऐसी कई स्टार्टअप्स ऐसे हैं जिन्होंने फिनटेक में बहुत अच्छा काम किया हुआ है। जैसे आपने फ़ोन पे का नाम सुना होगा, एक अच्छी कंपनी है। आप ई कॉमर्स के अंतर्गत देखें तो बहुत सारी कंपनियां भारत से ही निकली, जैसे फ्लिपकार्ट नाम नाम की एक कंपनी थी, हालांकि अब ये अमेरिका के पास इसकी बहुत भागीदारी है। इसके अलावा इसी में बहुत सारी और भी कंपनियां पहले थीं जो इसका पार्ट बन गई, जैसे मिंत्रा नाम की, एक जेबोंग नाम की कंपनी थी जो फ्लिपकार्ट का हिस्सा बनी थी, बाद में इस कंपनी का नाम आज की डेट में आप नहीं सुनते हैं। शॉप क्लूज करके आप नाम सुनेंगे, ये ई कॉमर्स में एक बड़ा नाम हुआ करती थी। तो ऐसे कई स्टार्टअप्स हुए जिन्होंने भारत के अंतर्गत बहुत अच्छा काम किया। अब ये तो बहुत बड़ी कंपनियां हो गई। मान लिया जाए कि आप जो है इतने बड़े लेवल पे नहीं जा रहे हैं, लेकिन आप चाहते हैं कोई बिजनेस करना, तो आप स्टार्टअप या कई तरह के स्किल डेवलपमेंट के जरिए आप स्मॉल स्केल इंडस्ट्री भी डाल सकते हैं। मतलब हमारे यहाँ एक विभाग है जिसका नाम है एमएसएमई, ये आपको कई तरह से मदद करता है। हमारी सरकार भी कई कौशल विकास के नाम पर कई चीज़ों में मदद कर रही है कि आपके पास कोई आइडिया हो, आप सरकार के पास लेके जाओ और उसके आधार पर आपको वो सरकार उस क्षेत्र में मदद कर देगी। तो आप अलग-अलग क्षेत्र में जा सकते हो, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है आपको, आप बिजनेसेस कर सकते हो। लेकिन बिजनेस की कुछ बेसिक डिमांड होती है, बिजनेस के लिए कुछ बेसिक डिमांड होती है। क्या आपके पास ऐसा आइडिया है जो दूसरों के पास नहीं है? दूसरा, आइडिया के अलावा उसको आप कैसे इंप्लीमेंट कर पाते हो? मतलब आपके पास आइडिया बहुत अच्छा है, लेकिन उस आइडिया को कार्यान्वित करना भी तो ज़रूरी है, तभी तो आपके पास कस्टमर्स आएंगे और आपका बिजनेस चलेगा। और इसको चलाने के लिए सबसे ज़रूरी है निवेश। और निवेश जब आप कर रहे होते हो, इन्वेस्ट कर रहे होते हो, तो आपको रिटर्न नहीं मिल रहा होता है उस समय, रिटर्न एकदम से नहीं मिलता है, आपको कुछ समय होल्ड करके रखना पड़ता है, आपको पैसा लगाना पड़ता है। और साथ-साथ आपको इसमें वर्किंग आवर्स की बात करें, कार्य करने के लिए आपके जब आपका खुद का बिजनेस है तो आप सोच नहीं सकते कि हम आठ घंटे के बाद काम नहीं करेंगे। आपको दस घंटे क्या सोलह घंटे भी काम करना पड़ेगा। आपको मार्केट से भी पैसा उठाना पड़ेगा, कहीं से उधार भी लेना होगा, आपको एम्प्लॉयज़ को भी मैनेज करना होगा, आपको उनकी सैलरीज भी देनी होगी, आपको जगह का रेंट भी देना होगा। तो निवेश आपको यहाँ पर चाहिए होगा।
आइडिया भी चाहिए होगा, स्किल लोग चाहिए होंगे, ऐसे लोग होंगे जो आपके साथ जुड़ेंगे, उनको मैनेज करना होगा, वो आपको छोड़कर भी जाने को तैयार रहेंगे। तो ये सारी स्किल्स भी आपको धीरे धीरे अपने अंदर डेवलप करनी होगी। आप वहाँ पर बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होकर चीज़ें नहीं कर सकते। तो बिजनेसेस को सेटअप होने में लगभग दो से तीन साल लगते हैं और उसके बाद फिर उसको प्रॉफिट में मेकिंग करना, तो वो भी एक लंबा प्रोसेस है। मतलब आप जो चाह रहे हैं लाइफस्टाइल वैसी आपको मिल सकती है, सारी फील्ड आपको लाइफस्टाइल दे सकती है, लेकिन वही है कि इसमें समय भी चाहिए, निवेश भी चाहिए। जिन जिन फील्ड में आपको जहां नजर आ रहा है कि जहां पर आपको प्रतिष्ठा अच्छी मिल रही है, पैसा अच्छा मिल रहा है, लाइफस्टाइल अच्छी मिल रही है, स्वास्थ्य सुविधाएं मिल पाएंगी आपको, आगे आपका जीवन बेहतर हो पाएगा रिटायरमेंट के बाद, तो ये सारी चीज़ें आपको ये फील्ड देती हैं, लेकिन ये आपसे समय भी लेती हैं। आप खुद भी खुद सोच लीजिए, मैं जितनी फील्ड है आप अपने लेवल पे डिसाइड कर लीजिए कि ये फील्ड में हम आगे एक्सेल करना चाहते हैं और हमारे पास ये सारी फील्ड्स हैं, हम एक बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, तो आपके पास कोई ना कोई तो आइडिया हो चाहिए होगा ना। आप उस आइडिया को सरकार के साथ जोड़ो, किसी प्राइवेट बैंक के साथ जोड़ो, आप कोई लोन लो और फिर उस बिजनेस को स्टार्ट करो। तो रिस्क फैक्टर भी है, उसके साथ रिवॉर्ड फैक्टर भी है। आप हो सकता है कि आप बहुत अच्छा आपका बिजनेस चले, लेकिन जो आप सोच रहे हैं कि पहले दिन से आप एक बेहतर लाइफस्टाइल जी पाएंगे, आपके पास गाड़ी भी होगी, आपके पास घर भी होगा, आपके पास नौकर भी होंगे, आपके पास हर तरह की फैसिलिटी होगी, वो आपको ये दे पाएगा। लेकिन हो सकता है इसको करते करते आपको कई साल लग जाए। इसके बाद जो हम बात कर रहे हैं, जो फेम मिलेगा आपको, जो एक तरह से प्रतिष्ठा मिलेगी, आप अपने माँ बाप का नाम जो रोशन कर पाएंगे, वो आप पर प्राउड कर पाएंगे, ये सारी चीज़ें हर फील्ड देती है। और हर माँ बाप चाहते हैं कि उनका बच्चा बेहतर परिस्थितियों में पहुंचे, एक बेहतर तरीके से कार्य कर पाए और वो उनके ऊपर फक्र कर पाए। सारे बच्चे भी ये चाहते हैं कि अपने माँ बाप के लिए वो सारा खून पसीना लगा दें, जितना जो बेहतर हो सकता है वो कर दें। कई बार प्रयास भी किए जाते हैं, लेकिन कई जगहों पर हमको वैसे संकेत नहीं मिल पाते हैं, समय भी बहुत ज़्यादा लगता है। तो इसलिए फिर हम जिस विषय पर आज चर्चा कर रहे हैं कि कैरियर के लिए हमारे पास ऑप्शंस तो बहुत सारे हैं, हमको जहां इंटरेस्ट आ रहा है हम उसको चूज करें। मेरी जिम्मेदारी, क्योंकि मैं UPSC एग्जाम के लिए पढ़ाता हूं, तो मेरी जिम्मेदारी आप लोगों से ये भी होती है कि मैं अपनी फील्ड के बारे में भी बताऊं कि UPSC भी आपके लिए एक रास्ता है, ये सारी फील्ड भी है और आपके पास UPSC भी है। यहां पर मैं डिस्क्लेमर जरूर लगाऊंगा, आपको लगता है, देखिए मेरे कहने पर, किसी दूसरे के कहने पर, आपके घर वालों के कहने पर अगर आप कोई फील्ड चूज कर लेते हैं और उसके साथ आपको इंटरेस्ट नहीं आता, आपकी उसमें रुचि ही नहीं है, तो आप वहां पर बस समय काटेंगे। और समय काटने के बाद हो सकता है आप जो कर सकते थे, हर फील्ड का एक कहीं ना कहीं एक पॉइंट होता है जहां जाकर आप बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं, लेकिन वो आपके ऊपर निर्भर करता है। कई बार हमारी एज में होता था हमें कैरियर ऑप्शंस ही नहीं पता थे, तो इस वीडियो बनाने का एक लक्ष्य मेरा ये था कि मैं, मैं जब उस परिस्थिति में था जब मुझे कैरियर के ऑप्शंस नहीं पता थे, तो आज कोई स्टूडेंट इस परिस्थिति में हो कि उसको पता ही नहीं है कि क्या करना है, तो इसलिए इस वीडियो का उद्देश्य ये है।
जैसा मैंने कहा, मैं UPSC एग्जाम के लिए भी पढ़ाता हूं, तो मेरा कर्तव्य यह भी है कि मैं UPSC के एग्जाम के बारे में बताऊं कि UPSC एग्जाम के क्या मांगता है आपसे, क्या निवेश मांगता है, कोई आइडिया मांगता है या बहुत साल मांगता है। तो इस एग्जाम के लिए कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट है और वो बेसिक रिक्वायरमेंट मैं कई चीज़ों से आपसे कंपेयर करके बताऊंगा। जैसे आप एक बहुत ही साधारण सा एग्जाम्पल मैं लूं, किसी ग्रामीण क्षेत्र में आप किसी महिला को देखिए जो दिहाड़ी मजदूर हो, जो मनरेगा के तहत जिसको पैसे मिल रहे हों, या वो दिन भर किसी खेत पे काम करती हो या किसी के घर पर जाकर काम करती हो, शहरों में भी देख लो आप, तो उ-, उन फीमेल्स के द्वारा जो काम किया जाता है वो वैसे रिकग्नाइज नहीं है, लेकिन एक रिपोर्ट में आया कि सबसे ज़्यादा जो हमारे इंडिया में कोई सबसे ज़्यादा मेहनत कर रहा है तो वो फीमेल्स कर रही हैं जो आर्थिक तौर पर संपन्न नहीं है। वो अपने बच्चों के लिए कई बार उनके घर में उनको उस तरह की मदद नहीं है, उनके पतियों के द्वारा वैसा सपोर्ट नहीं है, कई भारत के अंतर्गत नशे की बहुत समस्या है। तो कई बार ऐसा देखा जाता है कि फिर जो बच्चों का पालन पोषण है उनकी मदर्स करती हैं, दिन भर वो काम करती हैं, बच्चों के लिए खाने पीने से लेकर शिक्षा तक की सारी सुविधाएं देती हैं, और उनके द्वारा जो डेडिकेशन किया जाता है हम सारे लोग उसका दस परसेंट भी नहीं कर पाते होंगे। तो अगर हम जिस एग्जाम की बात कर रहे हैं UPSC एग्जाम की, इस UPSC एग्जाम की भी कुछ डिमांड है। ये फील्ड आपको बहुत सारी चीज़ें देगी और ये आपको जो आपको स्ट्रगल्स करने होंगे, हो सकता है कि आपको कई त्यौहार ना मनाने पड़े, हो सकता है कि आप कई दिनों तक टीवी ना देख पाएं, हो सकता है आप कई दोस्तों से ना मिल पाएं। आपका जो सामान्य जीवन है उससे आपको एक से दो साल तक अलग रहना पड़ता है क्योंकि एग्जाम का सिलेबस ज़्यादा है। लेकिन आप अगर उस फीमेल को देख लें, उस फीमेल को देख लें जो अपने बच्चों के लिए काम कर रही है अपने, और उसके पास ऐसे कोई वो नहीं है कि दो दिन बाद वो छुट्टियां मनाएगी या छः दिन बाद वो छुट्टियां मनाएगी। वो इस आशा में रहती है कि जो वो परिस्थिति में है वैसी परिस्थितियों में उनके बच्चे ना रहें, और उस तरीके से डेडिकेटली बारह बारह से सोलह घंटे भी हमारे इंडिया में ऐसे लोग हैं जो कार्य कर रहे हैं। अगर हम उनसे अपने आप को कंपेयर करें तो इस एग्जाम में आपको सिर्फ ये चाहिए कि आप एक इस टेबल पर बैठ जाएं और पढ़ने के लिए सक्षम रहें और दुनिया से थोड़ा सा, मतलब ऐसा नहीं है कि आपको संन्यास ले लेना है, लेकिन एक आप बहुत आर्थिक तौर पर बहुत ज़्यादा संपन्न नहीं है तब भी एक पंखे के नीचे आप पढ़ाई कर सकते हैं। इस एग्जाम के अंतर्गत ये खूबी है कि ये सारी फील्ड में आपको पढ़ना तो है, लेकिन इस फील्ड में खासियत यह है कि यहाँ पर जो आप आगे अपना जीवन देख पा रहे हैं वो आपको बहुत ही कम समय में मिल जाता है। लगभग एक से डेढ़ साल, दो साल की मैक्सिमम अगर आपने अच्छे से आपके पास समय देकर आपने तल्लीनता से पूरी शिद्दत से अगर तैयारी करी तो इस दो साल में आपको UPSC बहुत कुछ दिला सकता है। अगर आप UPSC की जो लोग ट्रेनिंग के लिए पहले दिन लबासना जाते हैं या हैदराबाद जाते हैं, उनसे कभी मिलिए, उनसे बात करिए, वो बताएंगे कि जिस दिन वो वहाँ पर पहले दिन गए, वो जो ट्रेनिंग में उनको जो अनुभव हुआ, वो सारी मेहनत, वो सारे साल, वो सारे ऐसे लम्हे जब उन्होंने अपनी प्रिय चीज़ों को छोड़ा, कुछ खाने पीने को छोड़ा, अपने परिवारजन के साथ बैठना छोड़ा, अपने दोस्तों के साथ घूमना छोड़ा, और वो जब क्षण उनके जीवन में आता है तो वो उनके जीवन में बड़ा कह, वो चीज़ वो फील करते हैं कि वो पुरानी चीज़ें बहुत छोटी हैं इस चीज़ के आगे। इसके अलावा जो आपके पेरेंट्स हैं उनको जो प्राउड फील होता है, उनकी जो इच्छाएं थी आपको लेकर, वो बहुत तेज़ी से यहाँ पूरी होती हैं। मैं आपको UPSC के कुछ बेनिफिट्स बताता हूँ, कुछ कुछ ही बता रहा हूँ मैं यहाँ पे, उनको देखिए। देखिए, सबसे पहले आपको घर UPSC की सर्विसेज में मिलता है। अगर आप कोई भी सर्विस लेंगे तो आपको गवर्नमेंट क्वार्टर्स मिलेंगे। आप किसी दूसरे शहर जाएंगे आपको रेस्ट हाउस, सर्किट हाउस मिलेंगे, आपको सरकारी गाड़ी मिलेगी। अब ये ऐसी चीज़ें हैं कि जो आपको वर्क प्रोफाइल के लिए यूज़ करनी है। कई लोग इसको पर्सनल तौर पे भी यूज़ करते हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें आपको ट्रेनिंग के बाद मुहैया करा दी जाती हैं। आपको सैलरी स्ट्रक्चर्स में डीए, डियरनेस अलाउंस, महंगाई भत्ता, ट्रैवलिंग अलाउंस, एचआरए, होम हाउस जो हाउस रेंट अलाउंस होता है वो। इसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम के तहत आपको सारी स्वास्थ्य सुविधाएं मिलती हैं। स्वास्थ्य एक बहुत ऐसी चीज़ है जो कई प्राइवेट सेक्टर्स में भी नहीं मिलती है। अच्छी अच्छी कंपनियों में भी उनको हेल्थ इंश्योरेंस नहीं मिल पाता है। अगर वो बीमार पड़ रहे हैं, उनको सोलह सोलह घंटे काम करना पड़ रहा है, तो कंपनी करा रही है और उनको लग रहा है, जैसे कई केसेस में देखा जाता है फीमेल्स के साथ मोस्टली, जब वो गर्भवती होती हैं, प्रेग्नेंट होती हैं, तो कंपनी उनको फायर कर देती है। कई कंपनीज में मैटरनिटी बेनिफिट्स होते हैं, लेकिन उनको लगता है कि भाई हमको इनको बिठाकर पैसा देना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें प्राइवेट सेक्टर्स में रेगुलेशन करने के लिए कुछ नहीं है, वो कई दूसरे चीज़ों को निकाल कर उनको निकाल देते हैं। ये सारी चीज़ें अगर हम बात करें, अर्न लीव्स आपको मिलती है, छुट्टियां इसमें मिलती हैं, मैटरनिटी लीव अगर फीमेल है तो मैटरनिटी लीव, फादर हैं तो पैटर्निटी लीव मिलती है। अगर आप कुछ आगे पढ़ना चाहते हैं, आप UPSC एग्जाम निकालने के बाद आपको लगता है किसी क्षेत्र में आपको और शोध करना है, तो उसके लिए आपको स्टडी लीव भी यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है। आप पढ़ने के लिए भी छुट्टियां ले सकते हैं। इसके अलावा ग्रेचुइटी, पीएफ ये आपको आगे मिलता है। आपको गार्ड्स मिलते हैं सिक्योरिटी के लिए, अगर आप कोई संवेदनशील पोस्ट पे हैं तो आपको पर्सनल गार्ड्स भी मिलेंगे। हाउसिंग सिक्योरिटी भी आपको मिलेगी, फोन, इंटरनेट, पानी, बिजली, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर फ्री में मिलती हैं। डोमेस्टिक और इंटरनेशनल ट्रैवल, आप भारत के किसी जगह पर छुट्टियां मनाने जा सकते हैं। आप विदेशों में भी एक आध टूर मिलता है आपको कि आप विदेश जाकर कहीं छुट्टियां मनाकर आ सकते हैं। केंद्रीय विद्यालय भारत के अंतर्गत हर जगह है। UPSC एक सेंट्रल सर्विसेज है, आप अपने बच्चों को इन जगहों पर पढ़ा सकते हैं। इसके अलावा बच्चों के लिए चाइल्ड एजुकेशन अलाउंस भी आपको ये सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं। पोस्ट रिटायरमेंट, रिटायरमेंट के बाद आपके पास और अवसर रहते हैं। UPSC एक ऐसी सर्विसेज है जिसके बाद आप पोस्ट रिटायरमेंट बहुत सारी जगहों पर ज्वाइन कर सकते हैं, एज अ कंसल्टेंट कर सकते हैं। UPSC के जो इंटरव्यूज होते हैं उनमें आप गाइडेंस दे सकते हैं। इसके अलावा आप आगे भी UPSC स्टूडेंट्स को भी कई तरह के मोटिवेशन से लेकर गाइडेंस के तौर पर दे सकते हैं। कई अलग-अलग सर्विसेज में आप अपने एक्सपीरियंस को ले सकते हैं। और ख़ास बात इस फील्ड की मैं आपको यहाँ पर बहुत अच्छे से बताना चाह रहा हूँ, आप जैसे मेडिकल फील्ड के हो तो आप केवल स्वास्थ्य क्षेत्र में ही अपना कार्य कर सकते हो। आप UPSC में मेडिकल फील्ड से नहीं रहते हुए भी आप क्या कर सकते हो, आप बहुत अच्छे से यहाँ पर मेडिकल फील्ड में भी काम कर सकते हो, आप इंजीनियरिंग के क्षेत्र में भी काम कर सकते हो, आप कला के क्षेत्र में भी काम कर सकते हो। आप पूरे जगह पर आपकी जो एक्सेल है वो आपका बहुत बड़े लेवल पे है। आप अलग-अलग क्षेत्र में एक बेहतर तरीके से काम कर सकते हो क्योंकि आप समाज के लिए काम कर रहे हो और समाज के जो जो वर्ग हैं उनके लिए आप एक बेहतर प्रदर्शन कर सकते हो। हालांकि इस एग्जाम के साथ कुछ समस्याएं हैं कि ये एग्जाम में आपको लगातार पढ़ना होता है, इसमें ब्रेक्स नहीं होते हैं क्योंकि prelims exam, mains exam, interview का एग्जाम होता है। तो अगर आपका प्रीलिम्स निकला है तो आप ऐसा नहीं कर सकते हैं कि आप प्रीलिम्स के लिए अगले, क्योंकि रिजल्ट आते आते अगला प्रीलिम्स भी आ ही जाता है, तो आपको लगातार पढ़ना रहता है। आपको करंट अफेयर्स पढ़ना होता है, आपको थ्योरी पढ़नी होती है, आपको आंसर राइटिंग करनी होती है। ये कुछ एग्जाम के ऐसी चीज़ें हैं जिनके कारण आप कई लोगों से डिटैच हो जाएंगे, अपने दोस्तों से नहीं मिल पाएंगे, आप परिवार के साथ जैसा समय बिताना चाहते हैं वो नहीं बिता पाएंगे कुछ समय के लिए। लेकिन उसके बाद जो सुविधाएं आपको मिल रही हैं वो शायद ही कोई फील्ड में इतने जल्दी, इतनी आसानी से आपको मिलती होंगी। तो इस फील्ड के अंदर वही बात है कि आप सोने को कुंदन बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको संघर्ष करना होगा। तो ये संघर्ष आपको बहुत सारी चीज़ें जल्द प्रदान करेगा, आपके जीवन के कई साल बचा सकता है। अगर आप वाकई कुछ करना चाहते हैं तो इस फील्ड के साथ, मैंने आपको शुरू में भी कहा, आप किसी के बहकावे में या किसी के कहने पे मत आइए। अपने हिसाब से आपको लगता है कि ये क्षेत्र हमारे लिए बेहतर है, हम यहाँ जाकर अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। नहीं तो आज की डेट में प्राइवेट सेक्टर्स में और भी बहुत सारी नई चीज़ आ गई हैं, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स लोग बन रहे हैं, एसईओ जैसी फील्ड आ गई है, search engine optimization, digital marketing, इसके अलावा इतने सारे टेक डेवलप हो रहे हैं, उनमें भी आप अच्छा कर सकते हैं। तो आप अपने इंटरेस्ट को पहले एड्रेस करिए, इंटरेस्ट के अकॉर्डिंगली आपको जिस क्षेत्र में लगता है कि आप वहां बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं, तो हर फील्ड आपके लिए के साथ एक चीज़ मांगती है, वो है ईमानदारी के साथ आप अपने लिए ईमानदार रहकर उसको पूरी तरह से डेडिकेटेड करिए। तो ऐसे ही ये एग्जाम भी मांगता है। और इस एग्जाम के साथ ये खास चीज़ है, इसमें निवेश की आपको ज़रूरत नहीं है, इसमें आपको परसेंटेज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। आपका एकेडमिक्स अगर कमज़ोर भी रहा था, आपने <clears throat> अगर ग्रेजुएशन स्नातक की पढ़ाई बहुत कम मार्क्स से पास करी है, आपने स्कूल लाइफ बड़े कम मार्क्स से पास करी है, तो भी आप इस एग्जाम के लिए एलिजिबल हो। इसके अलावा UPSC कोई एक रुपए नहीं मांगती है इस एग्जाम के लिए, आपको बस फॉर्म भरना होता है वो। और आप, मैं आपको बताऊंगा कि इंडिया के अंदर बहुत सारे एग्जाम्स होते हैं, लेकिन UPSC एग्जाम की भी फीस जो है वो सबसे मिनिमम लेवल पे होती है, सबसे कम सौ रुपये में ये फॉर्म भर दिया जाता है। तो इस एग्जाम के लिए सिर्फ आपको डेडिकेशन चाहिए। अगर आपने उन सारी चीज़ों को डिकोड किया तो आप आसानी से आगे आ सकते हैं। अगर आप हमारे साथ UPSC की तैयारी करना चाहते हैं तो आपके पास और भी आर्थिक तौर पर एकदम स्वतंत्र होने की अभी आपके पास पूरी तरह से मौका है, क्योंकि हम जो UPSC की तैयारी कराते हैं, एक प्रतिज्ञा प्लस बैच है हमारा, जो कि हिंदी, इंग्लिश और इंग्लिश तीनों में अवेलेबल है, जिसमें आपको प्रारंभिक परीक्षा जब आप पास करते हैं, जैसे नेक्स्ट ईयर का प्रीलिम्स 25 मई को फिक्स है, तो उस उस एग्जाम को अगर आपने क्लियर कर लिया, उसके लिए हम पूरी सारी चीज़ें आपको करवाते हैं। जैसे ये 31 तारीख से बैच शुरू हुआ है, 3 सितंबर तक आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। ओरिएंटेशन सेशन इसका हो चुका है, अभी भी आपकी क्लासेस कोई भी मिस नहीं होंगी। इसमें जैसे ही आप एडमिशन लेंगे तो आपको प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी जनवरी तक कराई जाएगी। जनवरी में आपको प्रीलिम्स का एक और एक्स्ट्रा बैच मिलना शुरू हो जाएगा, जिसमें आपको सक्सेस इन प्रीलिम्स की तैयारी कराई जाएगी, जो कि 25 मई के पेपर के लिए रहेगी। उसके अलावा आपको सारी क्लासेस लाइव मिलती हैं, इसमें सी सेट की क्लासेस लाइव होती हैं, करंट अफेयर्स प्रोग्राम इसमें लाइव होता है, वीकली आपको टेस्ट देना होता है। अब भाई टेस्ट अगर आप देंगे ना हर सप्ताह, तो इसमें आप ग्यारह हज़ार रुपये की प्राइज मनी जीत सकते हैं। ये फी भी आपसे जो ली जा रही है, MANISHLIVE कोड यूज़ करके आप हमारी ऐप या वेबसाइट पर जाकर जब इस कोर्स को देखेंगे प्रतिज्ञा प्लस को, तो आप मेरा कोड लगाएंगे तो ये फीस वहाँ पर आपको रिफ्लेक्ट होगी, उससे भी आप इनरोल कर सकते हैं। शाम छः बजे का ये बैच है, इसमें आपको एक हज़ार घंटे से ज़्यादा की लाइव क्लासेस, एक सिलेक्शन बॉक्स आपके घर पर डिलीवर होगा। ये सिलेक्शन बॉक्स मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कि ये सिलेक्शन बॉक्स कैसा होता है। ये सिलेक्शन बॉक्स अगर आप देख पाएँ तो ये मेरे हाथ में आपको एक सिलेक्शन बॉक्स मिलेगा, इसमें सारी बुक्स हैं। मैं आपको एक एक करके बताता हूँ कि इसमें क्या-क्या आएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इसमें आपको एक डायरी रहेगी, इसमें आपको कुछ कैलेंडर्स रहेंगे, ये सारी चीज़ें इसमें रहेंगी। इसके अलावा आपके पास इसमें ये बुक्स का सेट आपको नज़र आ रहा होगा। मैं इसको और भी आपको दिखाता चलता हूँ कि इसमें क्या-क्या आपको मिलेगा। तो जिस तरीके से आप देख पा रहे होंगे, ये UPSC सिविल सर्विसेज के लिए आपको ये पूरे आंसर राइटिंग करने के लिए ये बुक्स अवेलेबल रहेंगी। इसी में आपको कुछ मैप्स भी अवेलेबल रहेंगे। ये सिलेक्शन बॉक्स आपके घर पे डिलीवर होगा जिसमें आपको मैप्स भी मिल पाएंगे। ये इस तरह के मैप्स होंगे जिनको आप अपने स्टडी टेबल के आसपास पेस्ट कर सकते हैं, ये भी चीज़ रहेगी। इसके अलावा 18 बुक्स का पूरा सेट रहेगा आपके लिए। इसमें हाइलाइटर्स रहेंगे, हमारी अलग-अलग सब्जेक्ट्स की बुक रहेंगी, जिस मीडियम में आप लेना चाहते हैं, इंग्लिश मीडियम में लेना चाहते हैं आप इंग्लिश मीडियम्स की बुक्स होंगी, हिंदी मीडियम में लेना चाहते हैं आपके पास हिंदी मीडियम्स की बुक होंगी। तो पूरा सिलेक्शन बॉक्स आपके घर पर पहुंच जाएगा जैसे ही आप इस बैच में इनरोल करते हैं। इसके अलावा ये तो मैंने आपको कुछ ही चीज़ें बताई हैं, सारी किताबें मैं अभी नहीं निकाल पा रहा हूँ, लेकिन आपके घर पर जब ये पहुँचेगा तो आपको आसानी से ये अलग-अलग मैप्स भी मिल जाएंगे। इसमें ये जैसे इंडिया का एक मैप है, यहाँ पे आपको शायद दिख पा रहा हूँ, तो ये इस सिलेक्शन बॉक्स का ही पार्ट होता है जो आपके पास पहुंच जाएगा जैसे ही आप इस बैच के अंदर इनरोल करेंगे।
करना क्या है आपको, तो आपको सिर्फ हमारी ऐप या वेबसाइट पर जाना है। सिलेक्शन बॉक्स के साथ साथ आपको मेंस की तैयारी करने के लिए दिल्ली भी बुलाया जाएगा, वो भी इसमें खास फीचर है। इसके अलावा आपकी इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम की भी क्लासेस होंगी। तो ये सारी चीज़ें आपको इस बैच में मिलती हैं। अगर कहीं कोई डाउट आए तो आप इस इंस्टाग्राम आईडी पर आकर मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, इसमें आपकी हेल्प हो जाएगी। बाकी आप टेलीग्राम ग्रुप है मेरा, यहाँ पे भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। हालांकि इंस्टाग्राम पे आप मैसेज करेंगे तो हमारी टीम भी आपसे कनेक्ट कर लेगी। यहाँ से आपको मेरे बाकी जो सेशंस होते हैं उनके लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे, लिंक मिल जाएगा, पीडीएफ्स मिल जाएगी, न्यूज़पेपर की क्लासेस जैसे मैं लेता हूँ तो वो आपको यहाँ से ई पेपर भी अवेलेबल हो जाता है। तो आशा करता हूँ जो मैंने आज डिस्कशन किया है वो आपके लिए कुछ हेल्पफुल होगा। जो आपको, जो आपकी समस्याएं हैं, जो संशय, संशय हैं, आपकी जो उलझन है, वो कहीं ना कहीं आपकी इस सेशन से दूर होंगी। अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में एक बार ज़रूर बताइएगा। मिलता हूं मैं आपसे अगले सत्र में, तब तक के लिए ध्यान रखिए। Thank you very much for watching this. Have a great day.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.